आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में बोल रहा है कि एक आदमी है जो कि ना वॉक कर रहा है हॉरिजॉन्टल सरफेस में, हॉरिजॉन्टल सरफेस में वॉक कर रहा है विथ कांस्टेंट velocity. तो ना हमें बोल रहा है कि work done कितना कर रहा है वो बेसिकली। तो work done का क्या होता है मेरा वो समझ लीजिए आप। Work done होता है मेरा कि work done जो होता है मेरा वो बेसिकली होता है फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एफ डॉट डी। मतलब कि ना कहने का मतलब हो गया कि ना F into D into into cos theta into cos theta. जो थीटा है हमारा वो एफ और डी वेक्टर का दोनों का, दोनों के बीच का एंगल है, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं कि ना इसके लिए क्या होना चाहिए, क्या क्या टर्म होगा तो work done होगा बॉडी में। फोर्स होना चाहिए, ठीक है, फोर्स हो लगे तो साथ ही साथ डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए बॉडी का, ठीक है, और एंगल भी ऐसा होना चाहिए कि ना कॉस थीटा की कोई प्रॉपर वैल्यू आए, मतलब कि जीरो ना हो। मतलब ये तीनों टर्म अगर एग्जिट कर, एग्जिस्ट कर गया तो work done होगा बॉडी का, ठीक है। ये तीनों टर्म क्या क्या मैं फिर से बता देता हूँ। फोर्स मतलब जीरो नहीं होना चाहिए, फोर्स, डिस्प्लेसमेंट होना चाहिए, फोर्स लगे तो डिस्प्लेसमेंट भी हो बॉडी में, ठीक है, उसके कारण। और हमारा थीटा जो हमारा एंगल है हमारा दोनों के बीच का, वो ऐसा, ऐसा होना चाहिए कि ना वो कोई वैल्यू दे, ना कि ज़ीरो दे दे। अगर ज़ीरो दे देगा तो work done भी ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों टर्म एग्जिस्ट कर गया तो work done होगा कोई भी बॉडी का। तो अब देखते हैं यहाँ पे क्या सीन है। कांस्टेंट velocity एक पैरामीटर बोल दिया है, ठीक है। तो हम पहले एक्सेलरे काइनेमेटिक्स से हमें पता है कि ना v equals to क्या होता है, u plus A T होता है, ठीक है, ये हमें पता है काइनेमेटिक्स से। तो जो एक्सेलरेशन होगा हमारा वो क्या हो जाएगा यहाँ पे, v minus U by T हो जाएगा, ठीक है, v minus U by T हो जाएगा। अब बोल रहा है कि कांस्टेंट velocity से मूव कर रहा है, मतलब कि ना जो इनिशियल velocity हमारा बॉडी का वो कितना है, u है, तो जो फाइनल velocity होगा बॉडी का वो भी हमारा क्या रहेगा, u ही रहेगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे v मेरा क्या होता है, फाइनल velocity, u मेरा इनिशियल velocity और t time taken, और a मेरा एक्सेलरेशन है। तो a की जो वैल्यू आएगी हमारी वो कितनी हो जाएगी, u minus U by T. तो जिसको हम लोग बोल सकते हैं कि ना एक्सेलरेशन क्या हो गया हमारा, ज़ीरो हो गया। मतलब कि ना फो-, फोर्स हमारा क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, तो फोर्स भी हमारा क्या हो गया यहाँ पे, ज़ीरो हो गया, ठीक है। तो हम बोले थे कि अगर ये तीनों टर्म में कोई भी चीज़ एग्जिस्ट नहीं करेगा तो work done हमारा ज़ीरो हो जाएगा। तो हम देख सकते हैं कि ना पहला ही टर्म, पहला ही जो हमारा फोर्स है हमारा वही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है इस क्वेश्चन में। तो अगर फोर्स ही एग्जिस्ट नहीं करेगा तो work done हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, work done भी हमारा हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है, work done भी हमारा ज़ीरो हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन हमारा करेक्ट है, मैन का हमारा ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।